Sudhir जी
जी।
आप देखो एक बार कंसेप्ट बता दिया, पहले जैसे बात करनी है आपकी।
पहले कंसेप्ट बता देते हैं, कंसेप्ट ज्यादा अच्छा रहता है, अभी सुन लेंगे अच्छा रहेगा थोड़ा सा। आज सभी जितने भी हमारे पूरे देश में साथी हैं, खासतौर से जो अपने आप को हम तो समण कहते हैं, मगर वो बहुजन या moolnivasi या S C S T O B C कहते हैं, या दलित या शूद्र या पिछड़ा जो भी बोलते हैं, क्योंकि हम तो बुद्ध के अनुयायी हैं, तो बुद्ध के प्राचीन और पहला जो शब्द है समण, उसी को इस्तेमाल करते हैं। तो आप सब लोगों ने एक कमाल की बात आज देखी होगी कि साहब काशीराम जी, जिनका आठ तारीख की रात को परिनिब्बत हुए थे, यानी जो व्रत से निब्बत हुए थे, बाहर हुए थे जीवन के व्रत से, उनको नौ तारीख को मनाया जाता है, बताया जाता है। तो यहाँ आज आपने व्हाट्सएप देखा होगा, सारे के सारे कार्यक्रम देखे होंगे, और कल रात से ही कार्यक्रम स्टार्ट हो गए। और आपने देखा होगा कि देश के हजारों और लाखों संगठन जो अलग-अलग रहते हैं, वो सारे के सारे ही साहब काशीराम को अपनी विनम्र, अपनी आदरांजलि, अपनी श्रद्धांजलि, अपनी विनम्रता, अपना आभार, जितने भी शब्द हैं डिक्शनरी में ग्रेटिट्यूड वगैरह, सारे के सारे वो प्रकट कर रहे हैं। और सब अपना फोटो भी साथ लगा रहे हैं, नाम भी साथ लगा रहे हैं और फोन नंबर भी साथ है। लोगों ने बड़े-बड़े कार्यक्रम भी आयोजित किए हैं और सभी लोग सोचते हैं कि साहब काशीराम की बड़ी जय जयकार हो रही है और हम भी जय जयकार करने में पीछे ना रहे, इसलिए सबने जय जयकार की है। किसी ने नहीं सोचा कि सबने मिलके साहब काशीराम की पीठ में चाकू घुसेड़ दिए, खूब चाकू मारे और हर नौ तारीख को चाकू और तेजी से मारेंगे और ज्यादा मारेंगे। दरअसल कोई जय जयकार नहीं कर रहा और कोई उनका कहीं कोई श्रद्धांजलि नहीं कर रहा, कोई आदरांजलि नहीं कर रहा। सारे के सारे लोग पूरी तरह से जितना भी गद्दारी कर सकते हैं साहब काशीराम के नाम पे, उतनी गद्दारी आज हुई और अगले साल फिर होगी। कैसे होती है, क्यों होती है? कि महापुरुष कह के क्या जाता है, वो कर क्या रहा है। महापुरुष कहता है बहुजन बनाना है, महापुरुष कहता है एक साथ रहना है। महापुरुष ने पूरी जिंदगी बहुजन समाज बनाने में लगा दी और पूरी जिंदगी सबको इकट्ठा करने में लगा दी। और वही लोग जो महापुरुष का नाम ले लेके और लड़ने और मरने के लिए तैयार हो जाते हैं, वो अपने अलग-अलग संगठन और अलग-अलग घर बनाकर उस महापुरुष का जुलूस निकालते हैं। क्योंकि महापुरुष तो है नहीं, अब तो खाली फोटो है।
सुधीर जी आप अनम्यूट करिए, आप म्यूटेड है शायद।
किसने म्यूट कर दिया?
आवाज नहीं आ रही सुधीर जी।
जो आइडियोलॉजी बाबा साहब ने दी कि संगठित रहना है,
तो अब ठीक है।
बिल्कुल सत्य वचन आपने कहा है, सत्य वचन।
पहले मैं कुछ बात कर लूं उसके बाद सत्यवचन बोलूंगा।
यस,
कई आदमियों को परेशानी भी होगी, कईयों को अच्छा भी लगेगा। और ये
ये सारे ही अनम्यूट हो रहे हैं, सबको म्यूट कर दीजिए सुधीर जी,
ये अनम्यूट किए किसने बोला है।
सारे।
तो ये जो आइडियोलॉजी दी जाती है, जब महापुरुष कोई आइडियोलॉजी दे के जाता है, जैसे बुद्ध ने एक आइडियोलॉजी दी कि संघ रहना है और संघ एक रहना है। जब संघ एक रहना है तो संघ के टुकड़े करने वाले बुद्ध की आइडियोलॉजी के कैसे अनुयायी हो गए, कैसे Buddhist हो गए और कैसे मानने वाले हो गए और कैसे उसके उपासक हो गए जो इस बात को नहीं कहते कि संघ के टुकड़े नहीं हो सकते। क्योंकि संघ के टुकड़े होते हैं तो हम खत्म होते हैं, हम मारे जाते हैं। जब बाबा साहब अंबेडकर ये कह के गए कि संगठित रहो, संगठित रहो, संगठित रहो, तो कैसे अलग-अलग लाखों लोग उनका फोटो लगा के जय जयकार करते हैं और क्यों हम उनके साथ में खड़े होते हैं, जबकि हम ये जानते हैं कि महापुरुष ने, डॉक्टर अंबेडकर ने हमको इकट्ठा होने के लिए कहा है और हमको कहा है कि इकट्ठे रहोगे तो बचोगे। तो क्या हम अपनी मौत का जयकारा लगाते हैं? क्या हम वहां मरने के लिए अलग-अलग होते हैं? क्या महापुरुष का मरने के बाद में फोटो लगा के हम ये बात कहते हैं कि हमने महापुरुष की बात नहीं मानी? जो लोगों पे हम आरोप लगाते हैं कि हमको मूर्ति बनाकर ये कह दिया कि महापुरुष को मारना है तो उसके जय जयकारे करो, उसकी पूजा करो, और हम क्या कर रहे हैं? अभी पंद्रह साल नहीं हुए हैं उस महापुरुष को गए हुए और पंद्रह सौ आपने फोटो लगा के अलग-अलग संगठन बना दी उसके नाम पे। आपको बाबा साहब के नाम पे हजारों संगठन बनाने में शर्म नहीं आई तो आपने महापुरुष के नाम पे बना दिया। अरे लेटेस्ट था, नया था, तो कम से कम इकट्ठे तो हो जाते। आज कम से कम एक, एक जगह तो आते, आज कम से कम एक जयंती तो मनाते, आज कम से कम सारे एक तो आते। एक शहर के अंदर वही समण, वही ओबीसी, वही शेड्यूल कास्ट और दो दो फंक्शन लगा रहे हैं, बड़े बड़े लगा रहे हैं और दोनों जयकारे कर रहे हैं। और कैसे उपासक हैं और कैसे सपोर्टर हैं जो एक बार नहीं कहते अपने नेता को, अरे तू कर क्या रहा है, तू महापुरुष के नाम पर कर क्या रहा है, तुझे अगर अलग सम्मेलन लगा रहा है तो राजनीतिक पार्टी के नाम पर अलग लगा लेता, कम से कम महापुरुष के टुकड़े तो मत कर। ये जो महापुरुष के टुकड़े होते हैं, महापुरुष के टुकड़े नहीं होते, हमारी बच्चों के टुकड़े होते हैं। हमारी बच्चों की लाशें कट रही हैं, ये हम इसी में मारे जा रहे हैं। हम नहीं समझ पा रहे कि हमारे महापुरुष क्या चाहते हैं। हमने फोटो लगा लिया और बस जयकारा कर लिया और एक पर्ची कटवा ली और एक रसीद काट ली और उसके बाद हम अपना अलग-अलग ले जाके दुकान खोलकर उसको जस्टिफाई करने के लिए पूरी ताकत लगा देते हैं और ऐसे जस्टिफाई करते हैं कि हमसे ज्यादा जस्टिफिकेशन उसकी है ही नहीं। अरे क्या जस्टिफिकेशन करोगे, क्या नहीं करोगे, एक परिणाम तो देख लो, एक रिजल्ट तो देख लो।
इतने पढ़े लिखे हो, इतनी डिग्रियां ले ली है, तो इतना तो समझ में आना चाहिए कि महापुरुष ने अपने वेलफेयर के लिए कुछ नहीं किया, हमारे वेलफेयर के लिए किया। उसने जो अपना जीवन दिया हमारे लिए दिया, हमारे लिए उसने अपनी जी, पूरा जीवन, वो भी अपना शादी कर सकता था, वो भी बच्चे कर सकता था, वो भी परिवार चलाता और वो काबिल था, तो वो हमसे ज्यादा अच्छा रह सकता था। तो उसकी इस बात को तो मान लो कम से कम कि जो वो कहता है, तो उसके लिए प्रति जो श्रद्धांजलि होगी, जो नमन होगा, उसकी बात मानना होगा, या उसके अलग अलग फोटो लगा के जयकारा करके और व्हाट्सएप पर फोटो पर बैनर लगा के वो होगा। इतनी सी भी अगर समझ किसी समाज को नहीं आती है तो पड़ोसी से सीख लेना चाहिए जो उसका विरोधी समाज है। वो विरोधी समाज जब अपने महापुरुष का जयकारा करता है तो सारा समाज एक लाइन में होता है उसका खड़ा हुआ, चाहे उसके कितने भी टुकड़े हो और कैसे भी हो, वो कभी आवाज नहीं देता कि हम अलग हैं। उनके सारे के सारे जितने भी फंक्शन होते हैं सारे लोग एक साथ होते हैं, उनके मरण दिन पे भी, उनके जन्मदिन पे भी। तो उससे समझ लेते, और उससे भी नहीं समझे तो अपने महापुरुष से समझ लेते कि भाई जब संघ एक था तो बुद्ध ने संघ को टूटने नहीं दिया। बाबा साहब ने कभी ये नहीं कहा कि तुम्हें जात का संगठन बनाना है या तुमको अलग अलग बनाना है। कब बाबा साहब ने कहा कि अलग अलग संगठन बनाना? कितना बाबा साहब का नाम लेते हो, कितना रट्टा मारते हो और फिर बाबा साहब की आइडियोलॉजी को धक्का मारते हो और उनकी पीठ में चाकू मारते हो। क्या बना दिया समाज का? चार लाख संगठन है एक्टिव, चार लाख संगठन। कौन रोकेगा इनको? ना डॉक्टर अंबेडकर आने वाले हैं, ना साहब काशीराम आने वाले हैं, ना बुद्ध आने वाले हैं, ना पेरियार आने वाले हैं, ना ज्योतिबा फुले आने वाले हैं। जिनका नाम रटते हो, जिनका नाम लेते हो, उन्होंने कभी अलग अलग संगठन नहीं बनाए। तो उनका नाम रटने का फायदा क्या? उनके सबकी विचारधारा एक रही है, कबीर से लेकर और आज तक साहब काशीराम की। उनकी तो विचारधारा भी अलग नहीं है, उनके तो काम करने का तरीका भी नहीं, अलग नहीं है। उन्होंने तो सब समाज को इकट्ठा किया, तो फिर कैसे उन्नति होगी? क्यों महापुरुषों का फोटो टांग के और क्यों उनकी बात करके जयकारा लगा के और करते हो? जयकारा उनका लगाते हो, चार संगठन अपने बनाते हो, कैसा जयकारा लगाते हो? ये बात को सोचने और समझने के लिए ये कड़वी बातें हैं, भक्तों को बड़ी चुभती हैं और चुभनी चाहिए, क्योंकि भक्तों के लिए कभी किसी महापुरुष ने नहीं कहा। महापुरुषों ने हमेशा भक्तों को छड़ी से और लाठी से पीटा है, चाहे वो डॉक्टर अंबेडकर हैं और चाहे वो साहब काशीराम है, चाहे ज्योतिबा फुले हैं। भक्तों से बेड़ा पार नहीं होता, क्योंकि भक्त हमेशा नुकसानदायक होता है। और भक्त चाहे इधर हो या भक्त चाहे उधर हो, भक्त भक्त रहता है, उसकी बुद्धि काम नहीं करती। इसलिए जो इंटेलेक्चुअल लोग हैं, जो जानकार लोग हैं, उन्हें अपनी बुद्धि खोलनी चाहिए, अपने ईगो और अहम से बाहर आना चाहिए, उनको समझना चाहिए कि महापुरुष कहता क्या है, महापुरुष का रट्टा मत लगाना चाहिए। तो we the people में साधारण लोगों ने ये बात समझी, भाई ऐसे तो हम मारे जाएंगे, ऐसे तो हमारा बेड़ा गर्क हो जाएगा, क्योंकि जयकारा लगाने से अगर संविधान की धाराएं हमें हमारा लाभ देती तो अब तक हो जाता। हमसे बड़ा जयकारा कौन लगाता है? दस दस लाख लोग इकट्ठे हो जाते हैं, एक एक लाख इकट्ठे हो जाते हैं, एक एक लाख संगठन चलते हैं। छब्बीस नवंबर को संविधान का जयकारा करने के लिए पूरे देश में आग लगेगी और पूरे देश के लोग मनाएंगे, मगर संविधान नहीं बच सकता आपका, क्योंकि संविधान ये कहता है मेरा जयकारा मत लगाओ, अगर तुम्हें मुझे बचाना है या मुझसे कुछ लेना है तो इकट्ठे होके आओ।
तो हमारे लोगों को समझा दिया, अरे भाई एमपी नहीं है हमारे पास में, एमएलए नहीं है। अरे भाई एमपी एमएलए की ज़रूरत ही नहीं है। संविधान में कहाँ ये लिखा हुआ है कि एमपी एमएलए होगा तब अधिकार बचेगा? संविधान ये कहता है we the people, we the people जहाँ होंगे मैं वहाँ उनकी खिदमत में हाजिर हूँ, मैं वहाँ उनका लाभ करूँगा, क्योंकि मैं we the people से चलता हूँ, हम भारत के लोग से चलता हूँ। आप इक्यावन परसेंट we the people इकट्ठे कर दो, जो हुक्म मेरे आका जो कहोगे मैं आपकी सेवा करूँगा, मगर आप तो पचासी और नब्बे परसेंट हो तो इक्यावन परसेंट इकट्ठे नहीं हो पा रहे हो, तो इसमें संविधान का क्या दोष है? संविधान क्या क्या करेगा? संविधान कुछ नहीं कर सकता, वो आपकी कोई मदद नहीं कर सकता, वो आपका सेवक है, मगर उसकी शर्त है जो आपने बनाई है, जो आपने लागू की है, जो आपने मानी है कि जिसके पास इक्यावन परसेंट लोग होंगे उसकी बात मानी जाएगी, उसका संविधान होगा। तो लोग कहते हैं अगर इक्यावन परसेंट लोग इकट्ठे हो गए तो कैसे अधिकार बचेगा? अरे भाई बचता है अधिकार। दो अप्रैल को कोई एमपी एमएलए आपके फेवर में नहीं आया, कोई पढ़ा लिखा आदमी फेवर में नहीं आया, कोई बहुत बड़े बड़े जो एलिट क्लास के लोग थे वो नहीं आए, साधारण लोग सड़कों पे आए। संविधान ने कहा कितने आए? उन्होंने कहा बहुमत है, पूरे आ गए हैं। तो उसने कहा जो हुक्म मेरे आका और जो आपका आदेश मैंने फाड़ के फेंका था वो मैं जोड़ता हूं और आपका आदेश जुड़ गया उसके अंदर। आधे दिन के लिए इक्यावन परसेंट से ज्यादा ज्यादा लोग इकट्ठे हुए तो आधे दिन में वो चमत्कार हो गया। पूरे दिन के लिए अगर इक्यावन परसेंट से ज्यादा इकट्ठे हो जाते तो पूरे दिन में चमत्कार होता। अगर परमानेंट इक्यावन परसेंट से ज्यादा लोग इकट्ठे हो जाएंगे, समूह में इकट्ठे हो जाएंगे, तो सारी चीजें आपकी जो गई हैं वो सारी आ जाएंगी। मगर हमारे जो लोग हैं वो टेम्परेरी इलाज बहुत ढूंढते हैं, उनको टेम्परेरी, क्योंकि बड़ी सोच नहीं है, बड़ा काम नहीं है, और बड़ा काम अगर है भी और जानते भी हैं या कोई बताए भी तो पहले ही कहेंगे कि हमारे द्वारा होना चाहिए, हम ही करेंगे, इसके आका हम ही बनेंगे। तो we the people ने वो आका बनने का झगड़ा ही खत्म कर दिया कि यहाँ कोई व्यक्ति आका रहेगा ही नहीं। यहाँ जब भी कोई व्यक्ति आका बनेगा, जब भी कुछ होगा, ये we the people अपने आप खत्म हो जाएगा। इसकी घोषणा बार बार लिख के आ रही है कि यहाँ कोई व्यक्ति आका नहीं रहेगा, या संविधान ही आका रहेगा, संविधान ही रहेगा। और संघ का नेता, संघ का आका संघ, संघ ही होता है, जैसा पुराने समय में होता तो वो झाड़ खत्म कर दिया। दूसरा झाड़ क्या था? लोग पैसे लेते थे और भाग जाते थे, पैसे लेते थे और भाग जाते, पर्चियों का धंधा बना दिया लोगों ने, सदस्य के नाम पे शुल्क लेना शुरू कर दिए, कोई बिल्डिंग के नाम पे ले रहा है, कोई किसी चीज के नाम पर ले ले रहा है, लोग परेशान हो गए पैसे देते देते और रिजल्ट नहीं आया। तो we the people कहता है कि पब्लिक से कभी जिंदगी में पैसे लेंगे ही नहीं, चाहे कुछ हो जाए। क्यों नहीं लेंगे? लोग कहते हैं काम कैसे चलाओगे? अरे क्या काम करना है, हमने क्या फैक्ट्री खोलनी है, हमने क्या जमीनें खरीदनी है, गौतम बुद्ध ने कौन सी जमीनें खरीदी, कौन सी बनाई, ये सरकार का काम होता है, ये सम्राट अशोक का काम है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का काम है, हमारा काम नहीं है। हमारा काम तो सिर्फ इकट्ठा होना है। जब इकट्ठे होंगे तो देश की प्रॉपर्टी में हमारा हिस्सा होगा, जो चाहेंगे वो करा लेंगे। ऑर्डिनेंस तो जब इकट्ठे हो जाएंगे तो हम क्यों कसरत करें, क्यों एक्सरसाइज करें दुनिया भर की वो एक्सरसाइज जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को करनी चाहिए, जो संघ को, जो भारत गणराज्य संघ को करना चाहिए, हम क्यों उनमें जाएं? तो लोग कहते हैं एट्रोसिटीज बहुत है, इनको एट्रोसिटीज को पहले संभालना चाहिए। अरे भाई एट्रोसिटीज जब होती है जब आप इकट्ठे नहीं होते। आप आज इकट्ठे हो जाइए, आज आपकी एट्रोसिटीज बंद हो जाएंगी, आपकी प्रताड़ना बंद हो जाएगी, आपके ऊपर अत्याचार बंद हो जाएंगे। चाहे सरकारी कर्मचारी के अत्याचार हैं, चाहे पब्लिक के ऊपर है, चाहे वो किसी किसान के ऊपर है, चाहे मजदूर के ऊपर है, चाहे शेड्यूल कास्ट के ऊपर है, चाहे ओबीसी के ऊपर है, किसी के ऊपर भी है, तो लोग कहते हैं कैसे हो जाएंगे? अरे भैया सरदार इकट्ठे रहते हैं, दो करोड़ उन पर कोई अत्याचार नहीं होता। सिर्फ दो करोड़ है मगर वो इकट्ठे रहते हैं, कोई अत्याचार नहीं होता। जो लोग इकट्ठे रहते हैं वो अत्याचार करते हैं, उन पर होता नहीं है। तो कितना आसान तरीका है, इकट्ठा होना है तो आपकी सब छोटी छोटी समस्या निकल जाएंगी, सारी बाहर हो जाएंगी, होनी बंद हो जाएंगी। तो लोग कहते हैं अब हम आर्थिक काम करेंगे, आर्थिक, अब हम लोगों को, क्योंकि हमने बिजनेस नहीं किया। अरे भाई बिजनेस किया अशोक के समय में, सारा बिजनेस हम ही करते थे, भूल गए कोई बात नहीं। तो कहते हैं कि आर्थिक आधार पे हम लोगों की उन्नति करेंगे, ये रास्ता नहीं हमने देखा। देखो बाबा साहब ने हमें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया एक रुपए की समस्या बताई है, वो कितने बड़े अर्थशास्त्री थे। तो लोगों ने जगह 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 आर्थिक आधार पर काम करना शुरू कर दिया। अरे भाई क्या करोगे, क्या नंगा नहाएगा, क्या निचोड़ेगा, जब समाज के पास पैसा ही नहीं है तो सौ लोगों का पैसा बटोर के चार लोगों को दोगे तो छियानवे लोग क्या करेंगे? तो पैसा आएगा कहाँ से? पैसा आएगा देश से, पैसा आएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, पैसा आएगा भारत से। वो आएगा तब जब आप इकट्ठे हो जाओगे, क्योंकि जो बजट होता है तीस लाख करोड़ का, उसमें जो पचासी परसेंट हिस्सा है वो तो आपका है, वो आप ले नहीं रहे। आप ले लो तीस लाख करोड़ में से सारा सारा तीस लाख के तीस लाख करोड़ ले लो, इक्यावन परसेंट तो इकट्ठा होना है। जब आप इकट्ठे नहीं होगे तो आपको पैसा भी नहीं मिलेगा, बल्कि आपको देना पड़ेगा, आप महंगाई में मारे जाओगे। तो कितना आसान तरीका है। कहाँ लड़ते हैं गवर्नमेंट से, दस हजार मिल जाए, बीस हजार मिल जाए, पचास मिल जाए, नहीं मिले तो हम इकट्ठा कर लें। कितना इकट्ठा कर लोगे? हमारे समाज के पास में चार नौकरियां, चार नौकरी में से भी दो रिटायर हो चुके हैं, दो रह चुके हैं, वो भी रिटायर होने के करीब हैं। अब नौकरियां है नहीं, उनको पैसे मिलता नहीं, कहाँ से इकट्ठा करोगे, कैसे अर्थव्यवस्था चलाओगे, कैसे काम करोगे? तो इकट्ठा होना पड़ेगा, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से अर्थव्यवस्था चल जाएगी, उसमें हिस्सा है। और जब सारा कुछ आप इकट्ठा करके और आ जाओगे तो फिर कुछ भी कर लो। तो लोग कहते हैं कि एजुकेशन की समस्या है, हम अपनी यूनिवर्सिटी खोलोगे। भाई कितनी यूनिवर्सिटी खोल लोगे आप, कितने यूनिवर्सिटी खोल लोगे? आपके 115 करोड़ लोग हैं, 115 करोड़ लोगों के लिए कितनी यूनिवर्सिटियां चाहिए? हजारों की संख्या में चाहिए, मतलब लाख के बराबर चाहिए। कहां से खोलोगे, आपके पास तो पैसा नहीं है। मगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कर सकती है इस काम को। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में संविधान ये कहता है इकट्ठे होकर तो आओ मेरे आका, इकट्ठे होकर तो आओ मेरे आका, मैं खतरे में नहीं हूं, खतरे में तो आप हो भैया। संविधान कहता है मैं खतरे में नहीं हूं, मुझे बदनाम मत करो। आप बार बार कहते हो संविधान खतरे में, संविधान खतरे में, भाई आप खतरे में हो, क्योंकि आपका हिस्सा आपको नहीं मिल रहा है तो आप खतरे में हो। और मैंने कभी हिस्सा देने के लिए मना नहीं किया, आपको हिस्सा चाहिए अभी ले लो, अभी अभी नौ बजे, नौ बज के छत्तीस मिनट पे आप इकट्ठे हो जाओ, नौ बज के सैंतीस मिनट में ऑर्डिनेंस पास हो जाएगा आपके फेवर फेवर में कि आज के बाद में ये चीज आपको मिलेंगी। कौन मना करता है? मगर ये तब तक ही है जब तक संविधान है। अगर ये संविधान की व्यवस्था खत्म हो गई और यहाँ राजशाही हो गई, अनार्की हो गई, फिर आप इकट्ठे हो जाना, फिर नहीं राजा नहीं पूछता कुछ, अनार्की भी नहीं पूछता। और वो समय आने वाला है, सारे लोग कह रहे हैं कि वो समय आने वाला है जब ये कहा जाएगा कि देश की अर्थव्यवस्था खराब हो गई है और इलेक्शन नहीं हो सकता है, तो फिर वही कंटिन्यू हो जाए तो वो राजशाही हो जाती है, राजतंत्र हो जाता है। फिर आप इकट्ठे भी हो जाओगे तो नहीं होगा जैसे पुराने समय में होता था, प्रजा की कोई नहीं सुनता, क्योंकि राजा के यहाँ संविधान लागू नहीं होता, राजा के यहाँ तो कुछ और विधान लागू होता है।
इसलिए ये सारी चीजें जितनी भी हैं ये महापुरुषों ने बताई हुई है। जब महापुरुष का दिन आता है तो आपको संकल्प करना चाहिए कि आज के बाद हम सारे संगठनों से निवेदन करते हैं कि सारे संगठनों एक हो जाओ, आप आप एक हो जाओ, ये इमरजेंसी है, ये आपातकाल है, अब यहाँ छोटा बड़ा नहीं चलेगा। अगर आप इकट्ठे नहीं हो सकते हो तो हम मारे जाते हैं, इसलिए हम कहते हैं कि आप इकट्ठे हो जाओ। तो हो सकता है संगठनों के आका इकट्ठे ना हो, क्योंकि कुछ जो उनके ऐसे लोग हैं जिनको बहुत ज्यादा गुलाम और मानसिक गुलाम बना रखा है या भक्त बना रखा है, वो अपोज करेंगे आपका, क्योंकि उनकी बुद्धि बड़ी छोटी है, उनको खतरा महसूस नहीं होता, उनको दिखाई नहीं देता कि अब हम मरने वाले हैं, खत्म होने वाले, तीस साल के अंदर हमारा सारा पैसा चला जाएगा, सारी नौकरी चली जाएगी, और एजुकेशन होने के बावजूद भी नौकरी नहीं मिलेगी, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर आ रहा है। प्राइवेट सेक्टर में तो कास्ट देख के मिलेगी, इंटरव्यू में तो आपका नंबर आएगा ही नहीं, कौन देगा, क्योंकि आपकी इंडस्ट्री तो है नहीं। तो ये बात उनको समझ में नहीं आती। जो भक्त है उनको बहुत छोटा दिखाई देता है, उनका चश्मा बहुत छोटा है, उनको दूर तक नहीं दिखाई देता कि तीस साल बाद यहाँ मशीनें आ जाएंगी तो आप जो काम आप करते हो वो कर नहीं पाओगे। मशीनें अभी भी आ रही हैं जो दस आदमी और बीस आदमी का अकेला काम करती है, करोगे क्या? जमीनें है नहीं, दुकान है नहीं, इंडस्ट्री है नहीं, क्या करोगे, काम क्या करोगे? जब काम नहीं करोगे तो खाओगे क्या? या तो क्रिमिनल बनोगे और या फिर डिप्रेशन में आके आत्महत्या करोगे, दो काम में से एक करोगे। तो बच्चों को कैसे बचाओगे, कैसे कहोगे? अब डॉक्टर अंबेडकर तो आने वाले हैं नहीं, उन्होंने तो दे दिया किताब, तो उसको देखो समझो। तो महापुरुष को जब नमन करना हो तो उसकी बात मान के इकट्ठे होना चाहिए, क्योंकि इकट्ठे होंगे तो बचेंगे। दुनिया में जानवर जहां कमजोर होते हैं वो इकट्ठे झुंड में रहते बच जाते हैं। जो जानवर अकेले अकेले जंगलों में रहे वो सारे विलुप्त हो गए, मर गए अकेले अकेले, उनको दूसरे जानवर खा गए जो झुंडों में थे। चिड़िया भी झुंडों में रहती है, बेशक आकाश में उड़ती है, उन्हें कोई खतरा नहीं है, मगर झुंड में रहती है, सुरक्षा में रहती हैं। चींटी भी झुंड में रहती है, मधुमक्खी भी झुंड में रहती है, और तो और जो झुंड होता है झाड़ियों का वो भी झुंड में रहता है, ताकि वो अकेला रहेगा तो मर ना जाए। तो नेचर झुंड में बसती है, आदमी झुंड में बसता है, जानवर झुंड में बसते हैं, यहाँ तक कि शेर जैसा जो आदमी है जो अपने आप को दबंग कहता है वो भी झुंड में रहता है, वो भी अकेला रहता है तो कुत्ते उसका भी शिकार कर ले लेते हैं। तो हमें इतनी समझ तो आनी चाहिए प्रकृति से कि हमको बचना है तो इकट्ठा रहना है, और इकट्ठे रहने के लिए जो ईगो और अहम वाले लोग हैं उनको हाथ जोड़कर नमस्कार करके कह देना चाहिए कि भाई जब हम बच जाए तब आ जाना। अरे लड़ लेना आपस में, अगर जिंदा रहोगे तो लड़ोगे ना, अपना अहम दिखाते रहना, जब जिंदे रहोगे तब दिखाओगे ना, अपनी जायदाद दिखाते रहना, जब जिंदे रहोगे तब बचोगे ना, अपनी पोजीशन दिखाते रहना, जब जिंदे रहोगे तब है। अभी तो जिंदे रहने का खतरा है, एग्जिस्टेंस की सवारी आ रही है। जो लोग अच्छे पढ़े लिखे जानकार हैं वो जानते हैं कि उस दुनिया के अंदर जो लोग अलग थलग रहे हैं, जिनके समाज बिखर गए हैं, वो लोग उनकी जड़ें और नस्लें खत्म हो गई हैं, और किसी के अगर बचेगी तो गुलाम रहेगी, हमेशा के लिए गुलाम रहेगी उन लोगों का जो इकट्ठे रहेंगे। इसलिए अगर जिंदा रहना है तो इकट्ठा होना है।
जो इकट्ठा रहेगा वो जिंदा रहेगा। We the people इसी बात की एक्सरसाइज कर रहा है। अभी एक भाई साहब ने बताया यहाँ पे कि बहुत कई कई लोगों ने ऐसे संगठन बना लिए। ये वो लोग हैं जिनको समझ में आता है, अरे जब इकट्ठा ही करना है, या तो इधर आ जाओ या उधर आ जाओ, हमें बताओ हमें कहाँ चलना है, ये कोई संगठन तो है नहीं, ये तो संघ है, ये पूरे सबको अपना समझ मानता है, तो भाई अलग अलग क्यों बना रहे हो, इसमें कौन सी जमा पूंजी आ रही है, पैसा हम किसी से लेते नहीं, नेता यहाँ कोई है नहीं, सिर्फ इकट्ठे ही तो हो रहे हैं, इसमें भी आफत आ रही है क्या, इसमें भी दिमाग लगाने की जरूरत है क्या, तो भैया आप बना लो, हम आपके साथ आ जाएंगे, कुछ तो करो, ये बच्चों को बचाने का कोई रास्ता तो निकालो, कुछ तो सोचो, ये दिमाग दिया है बाबा साहब ने तो इसका इस्तेमाल तो करो। ये कब तक भक्ति करोगे, कब तक पूजा करते रहोगे, कब तक मोमबत्ती जलाते रहोगे, जला लेना अगर बच्चे बचे, अगर बच्चे बच जाए तो सब काम कर लेना, खुद बचो तो झगड़ लेना, लड़ लेना, अभी तो बचने का नंबर है। इसलिए we the people बार बार कहता है कि जो जो लोग जुड़े हैं वो वो लोग बचे हैं, जहां जहां जुड़े हैं वहां वहां बचे हैं, जब जब जुड़े हैं तब तब बचे हैं, और जो जो नहीं जुड़े हैं वो मारे गए हैं। इसलिए जिंदा रहना है तो जुड़ना है, जुड़ेंगे तो जीतेंगे, जुड़ेंगे तो जिंदा रहेंगे। इतनी सी बात है, इतनी सी बात को समझने के लिए प्रकृति से समझ जाना चाहिए। धन्यवाद।
Thank you Sudhir ji.
Mic खोलो अपना परिहार साहब।
साधु साधु साधु। सुधीर जी बहुत अच्छा।
साधु साधु।